पूरा पैटर्न अभी कुछ बदला है और जो पैटर्न बदला या सिलेबस में चेंजिस आएं उस सिलेबस की तहत हम देखें पहले की बाती 10 यूनिट तो हैं लेकिन इसमें जो डेटा है उसमें बदला हुआ है उसमें हम अगर पहला यूनिट देखें तो पहले यूनिट में इतिहास की व्यवस्ता है पूरी और इस इतिहास के सिलेबस में कुछ चेंजिस आए हैं तो आज से हम इस क्लास में इतिहास क जो MPPSC Prelims का syllabus है उसको हम discuss कर रहा है रोज इसके lectures upload होंगे जिसके माद्यम से हम MPPSC Prelims 2024 के लिए Prelims का syllabus उसको complete करेंगे दोस्तों और आज किस class में हम लोग पहला topic discuss करेंगे इसका जो है प्राचिन भारती ज्ञान परंपरा syllabus में इस बार जो बदला हुआ है उसके बाद आपको जो पहला topic दिया है इन्होंने वो दिया है प्राचिन भारती ज्यान परंपरा है तो उसको देखते हुए इस बार आपके सिलेवस में भी यह टॉपिक जोड़ा गया ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं आज किस लेक्षर को और समझते हैं प्राचीन भारती इन दोनो कालों के अंतरकत परेलक्षित होती है दोस्तों और धीरे-धीरे करके इसका करमिक विकास हमें देखने को मिलता है। बहुत दिकाल के सिक्षा व्यवस्ता से बहुत भिन्य थी कहीं न कहीं जो व्यवस्ता है उसको हम पूरा समझने का प्रयास करें लेकिन ध्यान रखिएगा कि प्राचीन काल से भारत जो है वो ज्यान का ज्यान परंपरा का केंद रहा है पुर दुनिया में अगर सबसे पहले मकलिया की विकास हुआ है तो वो भारत में ही देखने की मिला है और भायरत से यह सारा ज्यान दूसरे देशों को पहुंचा है द सही ध्यान रखेंगे अब हम अगर प्रान्विक शिक्षा व्यवस्ता में जाए वैदिक काल की प्रान्विक pressed धोस्तों ऐसे थी पांच वर्ष की आयू परफश की आयू में बच्चे करें। यह जो विद्यारम संसकार होता था इसके सांथ ही बच्चे की सिक्षा का प्रारम होता था और पहले उसको प्रारम एक सिक्षा दी जाती थी अब यह विद्यारम संसकार में होता क्या था विद्यारम संसकार में या तो परिवार का व्यक्ति या परिवार का प्रोहित होता था ये गुरु होते थे उनके माध्यम से चावल के दानों पर बच्चू की उंगली से कोई वरण ये अक्षर लिखवाने का प्रयास किया जाता था जैसे बच्चा उंगली से चावल के दानों पर वरण लिख देता था तो वहीं से विद्यारम संस्कार पूर्ण होता था और यहां से बच्चे की प्रारमिक सिक्षा पूरी हो जाती थी अब समझना यह है यह जो प्रारमिक सिक्षा यह कितनी अवधी तक होगी तो ध्यान रखिएगा इसकी अवधी वरण के इसाफ से अलग-अलग हम लोगों को देखने को मिलती है जैसे अगर हम ब्रहमन धर्म में बात करें तो ब्रहमन का जो वरण रहा है इसमें यह माना जाता कि पांच वर्ष से लेखे आठ वर्ष तक आपको यह देखने को मिलेगी पांच वर्ष में आपका विद्यारम संस्कार होगा आठ वर्ष तक जब तक कि आपका उपने संस्कार का समय नहीं आ जाता है आपका प्रारमिक सिक्षा चलता था वहीं अगर हम यह शत्रिय कुल मे बाहरा वर्ष की इस्तिति तो ये विद्यारम संस्कार के बाद प्रारंबिक शिक्षा की व्यवस्ता थी जो भारत में हमें राची इनकाल में देखने को मिलती थी अब जिस विद्यारती की जिस बच्चे की प्रारंबिक इस größर प्राप्त्र करना उता तो टो एसे प्रयूमों में घर से लगातार कई वर्ष दूर कर गुरुकुल में रिशी मुनियों के मांद्यम से यृ शिक्षा प्राप्त होती थी ध्यान रखिए helped गुरुकुल का एक माहौल था, जहांपर विध्यारति को गुरुकुल की अवस्ता में अपने सभी चीजों का पालन करना होता था, वो कैसे हुआ हम समस्ते जरा, कि गुरुकुल में आप जाएंगे, गुरुकुल में जब जाते थे तो उसके लिए एक प्रकरिया होती थी जि आप जनियु संसकार के नाम से भी जानते यग्योपवी दारन करवाय जाता था और प्राचिन काल में अगर हम रिगवेदिक काल की बात करें खासका तो यहां पर एक इंपोर्टेंट चीज को ध्यान रखना है वो यह कि उस समय उपने अन्स संसकार का अधिकार सभी को था इस शत्री में अगर हम चले जाएं इसमें आपको देखने को मिलता है ग्यारा वर्ष और वैशी अगर वरण में चले जाएं तो यहां पर उपने अन्स संसकार होता था बारा वर्ष और इस समय से लगबक 25 वर्ष तक जब तक आपका ब्रह्मचरी का जीवन चलेगा आश्रम व देनिक दिन्चरिया थी उसका पालन करना होता था उस समय गुरुकुल व्यवस्ता में ध्यान रखेगा जो भारत की प्राचिन शिक्षा व्यवस्ता का आधार बूत व्यवस्ता थी दोस्तों ध्यान रखना ठीक है तो यहां उपने असंसकार हुआ उपने संसकार करने के ब बच्चा घुरुकुल जाता था गंजा कर दिया जाता था चोटी रख दी जाती दे लेकिन उच्छी सिक्षा में सिक्षा काय की दी जाती ती यहां पर एक समय के बाद वेदों का ज्यान प्राप्त करना होता था बच्चों को जो भी स्टूडेंट शात्र वहां रहते थे उनको वेदों का ग्यानดिया जाता था दोस्तों। और वेदों के ग्यान में भी यहाँ पर वेदों के ग्यान के आधार पर यहाँ पर उनकी उपाधी तै यह जैसे आप लोग देखते हैं कि कोई कोई वेक्ति metric pass है 12th pass है degree holder है graduate है कोई वेक्ति ऐसा होता है जो बोस्ट विजुन किया होता है किसको डॉक्टरेट को पादी होती है आपके सिक्षा विवरस्ता के अधर पर आपको पादिया मिलती है वैसे ही पहले के समय पे वेदों की ग्यान के अधर पर यह उपादी मिलती ह समझने के लिए कि अगर किसी को एक वेद का ग्यान है तो उसको बोला जाता था एक वेद के ग्यान वाले वेक्ति को जनरली यहां पर बोला जाता था इसना तक अगर आपको एक वेद का ग्यान है तो आप इसना तक कहलाते थे अगर आपको दो वेद का ग्यान है तो दो वे थी वेदों के सिक्षा ज्यान के आधार पर ये उपादी दी जाती थी ये ध्यान रखिएगा ठीक है यहां पर जो ब्रह्मन होता था दोस्तों वो ये चारों वेदों का ज्यान प्राप्त करता ही था अच्छा ये तो आपको उपादी इस समय मिल गें लेकिन देखिए आज आ भारत की सिक्षा वेवस्ता चलती रही भारत की ज्यान का अधार वेद है क्योंकि ज्यान वेद शब्द का मतलब ही ज्यान का बंडार तो भारत की ज्यान का अधार वेद है और इसी की आधार पर बाद में आपकी पूरी सिस्टम को देखा है आपने लेकिन आगे जाकि क्या भारतिय संस्कृति वैश्विक इस तर पर प्राचींद्रम संस्कृति की तौर पर मौजूद है वैश्विक इस तर पर सबसे प्रसिद्ध व्यवस्ति संस्कृति की तौर पर मौजूद है इसकी ज्यान परमपरा भी सबसे सुद्रण ज्यान परमपरा है दुनिया की जब इस उनके लिए संकट सा लग रहा था कि हम यहाँ पर कैसे हमारी पूरी व्यवस्ता को स्थाबिद करेंगे तो उन्होंने कहा कि एक काम करते हैं कि शास्त्री स्तुरतों को सबूतों को नस्ट कर देते हैं तो उन्होंने हमारे जो गरंच थे जो चीजे थे उनको नस्ट करना शु रुकी गई वो ले देखिए लिख़िद में मत जाहिए आप मोखिक जाहिए तो यहाँ है तो यहां पर यह कर दिया गया किants करें लिए तो यहां पर किसीने एक वेद को रखलिया किसीने जहें टीन especially जिसने चार पुरट लिया घंटकर हो गया जसने तीन वेदों को कंटस्त रत लिया वो त्रिवेदी हो गया, जसने दो वेदों को कंटस्त रत लिया वो अध्वेदी हो गया, तो ऐसे सरनेम से बिसाइड होने लगे, तो भारत की जो प्राचिन ग्यान परंपरा है दोस्तों बहुत ही जादा विक्सित रही है, सभी ग्य तिवाद की सिख्षा ओवे लग अग्रेवार के माध्यम से है एक उम्र तक बच्चा होता था परीवार से ही प्रारभिक ज्यान प्राप्त करता था, शिक्षा व्यवस्ता में जाता था, जब वो इस काबिल हो जाता था, कि दूर जाकर शिक्षा कर सके, तो फिर उसे इस काल में भी सिक्षा के लिए भीजा जाता था, तो उच्चे शिक्षा के लिए इस काल में बच्चा कहा जाता था, वो जाता था, मट म और उसी प्रकार व्याद को छैते निवासितान रे अब जिस परकार से गुरुकुल सिस्टम था उसी प्रकार से व्यार व्यवस्ता चलती थी लेकिन वहां आपको उपनेल संसकार मुनता था यहां पर इन प्रवेश के लिए व्यवस्था की वो थी प्रवज्य या पवज्य संसकार तो एक्जाम में आप लोगों से कोशन पूरू सकता है कि पवज्य क्या है पवज्य है बहुत मत्थों में या वीहारू में उच्चे शिक्षा के लिए students के जाने की जो प्रक्रिया थी जो संसकार था उसे आप प्रवज्जा या प्रवज्जा संसकार के नाम से जानते हैं तो ये बहुत कालीन इसके पहले हम नोगों ने वैदी कालिन सिक्षा देखी, इसके बाद हम देखें, दोस्तों के ध्यान रखिएगा, कि हमारे यहाँ पर प्राचीन काल में सिक्षा के बहुत सारे केंद्र रहे हैं, जैसे अगर हम बात करें, जबलपूर की बात कर लेकिन एच्छा केंद्र रहा है हम स्रीकृष्ण के गुरुकुल के तौफा संदीपनी आश्रम उज्जेन को देखते हैं यह स्रीकृष्ण ने सिक्षा प्राप की थी यह हमारे प्राचीन कालतम और सिक्षा के केंद्र रहें उज्जेन एक बहुत बड़ा केंद्र रहा है लेकिन इसके अलावा देखें न देखें काशी हो मतुरा हो उज्जेन हो यह हमारे वैदिक कालिन सिक्षा की दर्श्टी से देखें तो बहुत बड़े केंद्रे के तौर पर दोस्तों देखे जाते थे इनको भी आप लोगों को ध्यान रखना ठीक है अगला है आपका कि भारती दर्शन के पक्षिद्यान भारत की जो प्राचीनतम ज्यान परंपरा है वही हमें भारत के दर्शन में परिलक्षित होती है मतलब भारत के दर्शन इसी ज्यान परंपरा पर आधारित है जो प्राचीनतम थी क्यों क्योंकि प्राचीनतम ज्यान परंपरा में हमें वेदों का ग्यान दिया गया और चीज पर शोद करते हैं जब आपके चीज पर विचार करते हैं मनन करते हैं तो उस शोद की विचार की मनन करने की जो प्रक्रिया उसको आप दर्शन कहते हैं यसे हम मिमांसा की संग्या भी इसे कहते हैं और मिमांसा की जब हम बात करें तो इसके हमें भारती संदर्व में चा यसे शब्द जो है इसका उत्वत मिलता है मतलब ये है मालने जी हम यूमन्स का देख लें मनुश्छी का शरीर यहां पर ये बूले जाते है कि मनुश् taris की न paying कर बना जिन न था्टों से मिलकर बना उस तत्वों की जानकरी जो है वह र्ग. की जाती है ठीक है ज्यान मिमानसा में जब वो तत्वों का ज्यान प्राप्त हो जाता है तो उसका ज्यान को ही आप ज्यान मिमानसा कहते है ज्यान के बाद आचार या मूल्य जो ज्यान आप लोगों ने प्राप्त किया उसका क्या मूल्य है उसका क्या महत्व है उसकी क्या इसका मतलब है कि पहले आप तत्व के बारे में देखते हैं उनका आपको अध्यान हो जाता तो किसी भी चीच के बारे में आपका ग्यान तयार है उसका आप देखते हैं कि कहां कहां उसकी उपयोगीता है और उसके बाद उसकी उपयोगीता को लेकर तर्क वितर्क किये जाते जिसके आधार पर आपका एक अलग पूरा सिस्टम प्रपेर होता है थो एक्जाम में कोषिन पूछा जाएगा कि भारतीय दर्शन के कितने पक्षoti हैं तो भारतीय दर्शन के चार पक्षoti हैं चारों पक्ष planeta आप लोगों को ध्यान होना चाहिए तत्व मिमानसा ज्यान मिमानसा आचार या मुल मिमानसा या तर्क मिमानसा बरोबर इसके बाद हम देखें तो यहाँ पर वैदिक कालिन सिक्षा के उदेश हम लोगों को पूछे जा सकते हैं कि वैदिक कालिन सिक्षा के क्या उदेशी थे ध्यान रखिएगा वैदिक कालिन सि समाज के लिए और भी काम कर सके फिर दूसरा कि राष्टी संस्क्रती का संरक्षन प्रसाथ आपकी सिक्षा आपकी संस्क्रती की पहचान भी बन जाती है तो सिक्षा व्यवस्ता जितनी बहतर होगी उस हिसाब से आप संस्कृति का और रास्टी व्यवस्ता का संरक्षन भी कर सकते हैं, प्रचार भी कर सकते हैं, लेकिन वेधिक कालीन सिक्षा का जो एक important उद्देशी था, जो आधार्ता वो ये था, इश्वर भक्ती और धार्मिक था, कि सिक्षा हो समय दी जाती थी, तो अगर सिक्षा व्यवस्ता के वैदिक काल को उद्देश है आप लोगों से पूछे जाते हैं तो यह ध्यान रखेगा यह प्रमक उद्देश थे इसके बाद हम देखें उद्देशों के बाद आता है कि इसकी विशेष्टा या गुण क्या थी तो वैदिक कालीन सिक्षा क कि आपको विशेष्टा देखने को मिलती है कि निश्व को शिक्षा भारती सवग्धान के अनुच्छे दिक्किस के सब क्लॉज एक क्लॉज ए में जाते हैं आर्टिकल 21 क्लॉज ए को जब आप देखते हैं तो उसके तायत आपको अनिवारे और निश्वल शिक्षा की व्य इसे में जो इस्ट्री और पूरुश हैं इनके लिए समान शिक्षा व्यवस्ता उस समय चलती थी इस समय की जो परंपरा थी उसमें गुरु सिश्ची की परंपरा के तहत यहां पर शिक्षा ले जाती थी यहीं से एक शिक्षा का drश स्थापीत होता था क्योंकि यह धार्मी को रध्यात्मिक सिक्षा दी जाती थी ये भी आप लोगों को ध्यान रखना इसके अलबा जब पूरी सिक्षन विवस्ता खतम होती थी तो गुरु दक्षिना की परंपरा चलती थी, आपने सुना एक लब दे से लेके अरजुन तक हम लोगों ने समय समय पर गुरु दक्षिना का देखा है, कि जरूर नहीं कि गुरु दक्षिना आपको धन के तोर पर देना पड़ेगा, वो गुरु जी की इक्षा थी, कि आप और उपेक्षा में देखने को मिलती है, अगर हम रिग्वेदी काल में देखें तो सभी लिए सभी विवस्ता समान थी, परंद जब आप उत्तरवेदी काल में जाते हैं, जब समाज में थोड़ी सी विक्रतिया आ गई थी, उस समय शुद्रों की उपेक्षा की जाने लगी इस्तरी सिक्षा का पतन हमें बाद में देखने को मिलता, रिग्वेदी काल में तो इस्तरीयों को उपने संसकार का दिकार दिया गया, लेकिन बाद में इस्तरीयों की भी उपेक्षा की जाने लगी, जाती बाद को महत्वत दिया जाता था और लोग भाशाएं जो उती ही, उनकी उपेक्षा थी, संस्कृत में ही आपको सारी चीजें अविलेवल करवाई जाती थी, इसके लावद दोस्तों, अगर हम देखें, तो यहीं से फिर हम लोग भारत वर्ष के अवधाराना की तरब भी बनते हैं, यह तो हमारी सिक्षा व्यवस्ता थी, कि हमारी प्राचिन भारत वर्ष जो अलग-अलग नामों से जाना गया, समय समय पर इसके छेत्रिफल में इसकी व्यवस्ता में बदला हुआ, अलग-अलग राज्यों ने राज किये, और इसकी व्यवस्ता में कुछ न कुछ अपने इसाप से परिवर्तन भी किये, उन सब को अगले क्लास में जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लेक्चर देख रहे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बैल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि अब लगातार हमारी इस पूरी लेक्चर शंकला को हम लोग जारी रखेंगे, जिससे की पूरा के पूरा सि जए शेला